Hello dear student, welcome to GATE Academy. तो जैसा कि अब गेट का रिजल्ट आ चुका है और इस गेट रिजल्ट के बेसिस पे यदि मैं अपॉर्चुनिटीज़ को अवेल करने की बात करूं और यदि हम यहाँ पे सोचें कि कौन-कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ हमारे पास हैं गेट स्कोर कार्ड से, तो हमारे पास दो अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल होती हैं। पहला, यदि हमारी बहुत ही टॉप रैंक आई है तो हम पीएसयूज में जॉब ले सकते हैं। सेकंड अपॉर्चुनिटी है कि हम इंडिया के डिफरेंट इंस्टीट्यूट से एमटेक कर सकते हैं, उसके लिए गेट स्कोर कार्ड एप्लीकेबल होता है। ठीक, और इसी पूरे पूरे सीक्वेंस में जो सेकंड अपॉर्चुनिटी है उसकी यदि हम बात करें तो हम जो इंडिया के डिफरेंट आईआईटीज और एनआईटीज होते हैं उनके बारे में एक इंफॉर्मेशन के वीडियोस लेके आने वाले हैं। और इस वीडियोस में हम बात करेंगे किस तरीके से एक इंस्टीट्यूट आपके करियर के लिए बहुत ही बूस्ट होने वाला है। इसमें जो डिफरेंट ब्रांचेज हैं तो कैसे वो ब्रांचेज आपके करियर के लिए एक अपॉर्चुनिटी बन सकती हैं या किस तरीके की अपॉर्चुनिटी वहां पे आपको मिल सकती है। ठीक, सबसे पहले इसी सीक्वेंस में मैं बात करूंगा, यदि किसी आईआईटी से आपको एमटेक करनी है तो आपको एक पोर्टल है, वहां पे जाके आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है। तो वो पोर्टल क्या कहलाता है? वो पोर्टल कहलाता है COAP। ठीक है, क्या कहलाता है? COAP। इसका फुल फॉर्म क्या है? तो कॉमन ऑफर एक्सेप्टेंस पोर्टल। ठीक है, ये पोर्टल भी आईआईटीज के द्वारा बनाया गया है। यहाँ पे जाके आप अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं। रजिस्टर करने के बाद यहाँ पे आपको डिफरेंट आईआईटीज में जो भी अवेलेबल ब्रांचेस हैं उनको प्रेफरेंस वाइज भरना होगा। उसको भरने के बाद आप, आप क्या कर सकते हैं, जो काउंसलिंग स्टार्ट होगी उस पूरी प्रोसेस में आप शामिल हो जाएंगे और जैसे ही उसके राउंड्स कंप्लीट होते जाएंगे आप अकॉर्डिंगली प्रेफरेंस वाइज आपको जो ब्रांच है, पर्टिकुलरली स्पेशलाइजेशन है, आपको अलॉट होते जाएगा। ठीक है, तो ये तो एक बेसिक इंफॉर्मेशन हो गई किस तरीके से आप यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म पे, एक पोर्टल पे अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं पूरी काउंसलिंग प्रोसेस के लिए। बट इससे भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि हमें कौन से इंस्टीट्यूट में कौन सी ब्रांच किस प्रेफरेंस पे भरना चाहिए। ये मोस्टली डिपेंड करता है कि किस तरीके का एक अपॉर्चुनिटी या फिर एक करियर आस्पेक्ट हम अपने आप के साथ जोड़ के देखते हैं। लाइक कि हम एमटेक करने के बाद डायरेक्ट प्लेसमेंट लेना चाहते हैं या फिर हमारी हम कुछ असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हैं इंडिया के डिफरेंट इंस्टीट्यूट में, कुछ इस तरीके का हम एक टीचिंग बैकग्राउंड अपना सोच रहे हैं, या फिर हम इंडिया के बाहर अब्रॉड में जाके एज अ रिसर्च साइंटिस्ट के तौर पे वर्क करना चाहते हैं। तो ऐसे कई सारे आस्पेक्ट हमारे अपॉर्चुनिटी से रिलेटेड हो सकते हैं, ठीक। तो उन्हीं सब के रिगार्डिंग मैं पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट से रिलेटेड, पर्टिकुलर आईआईटी से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन लेके आ रहा हूं, जिसमें इस पूरी सीरीज में मैं फर्स्ट वीडियो लेने जा रहा हूं जिसमें मैं Indian Institute of Technology Madras के बारे में बात करूंगा। इसमें हम जो इंस्टीट्यूट है उसके रिगार्डिंग कुछ बात करेंगे, कुछ इन्फॉर्मेशन देंगे जो आपके लिए एडमिशन के लिए और जब आप एमटेक करेंगे तब भी आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है। किस लेवल का ये इंस्टीट्यूट है और किस तरीके की अपॉर्चुनिटीज़, कैरियर अपॉर्चुनिटीज़ आपको अवेल कराएगा, ये भी मैं बताने वाला हूँ। तो इसी पूरे रिगार्डिंग जो फर्स्ट वीडियो हमारा रहने वाला है जिसमें मैं बात करूंगा Indian Institute of Technology Madras के बारे में। तो सबसे पहले मैं इस इंस्टीट्यूट के बारे में बता दूं, ये अपने ही आप में इंडिया का एक टॉप मोस्ट इंस्टीट्यूट है। यदि इसकी रैंक की बात करें तो हमेशा ही ये टॉप थ्री में बना रहता है ये इंस्टीट्यूट इंडिया, इंडिया के आस्पेक्ट में बारे में बात करूं तो, ठीक। तो ये एक बहुत ही अच्छा इंस्टीट्यूट है। यदि आप यहाँ पे किसी भी ब्रांच से एमटेक कर रहे हैं तो अपने ही आप में ये एक बड़ी अपॉर्चुनिटी आपके लिए साबित होगी, ठीक है। तो इसी सीक्वेंस में नेक्स्ट मैं बात करता हूं कि यदि किसी को एमटेक करना है तो सबसे पहले किसी इंस्टीट्यूट में उसको ये पता होना चाहिए कि कौन-कौन सी जो स्पेशलाइजेशन है। यहाँ पर मैं पर्टिकुलरली Civil Engineering के बारे में बात कर रहा हूँ। इसके अलावा यहाँ पे जो छह ब्रांचेज हैं, जो छह स्पेशलाइजेशन है Civil Engineering की, वो यहाँ पर है। क्या बस इतनी है? नहीं, कुछ इंटरडिसिप्लिनरी ब्रांचेज या स्पेशलाइजेशन भी हैं जिसमें सिविल इंजीनियर्स जो है गेट स्कोर कार्ड से अप्लाई कर सकते हैं। बट यहाँ पे हम जो कोर ब्रांचेज हैं उन्हीं की ही बात करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल छह ब्रांचेज हैं। यदि मैं एक एक करके उनके बारे में बताऊं और किस तरीके का यहाँ पे इनके साथ करियर अपॉर्चुनिटी एसोसिएटेड है उस पर भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बिल्डिंग टेक्नोलॉजी मैनेजमेंट की बात करें तो ये एक अपने आप में बहुत अच्छी ब्रांच है। यदि मैं इंडिया के एक करंट के प्रोस्पेक्ट में बात करूं तो अभी इंडिया एक ग्रोइंग कंट्री है और यहाँ पे बहुत ही कंस्ट्रक्शन वर्क हो रहा है। तो यदि आप ये ब्रांच लेते हैं, यदि आप building technology and construction management को अडॉप्ट करते हैं IIT Madras से, तो आप एक डायरेक्ट प्लेसमेंट भी ले सकते हैं एमटेक के बाद, ठीक। तो यहाँ पर इससे इसके बाद आपके लिए एक प्लेसमेंट की एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है, ठीक। नेक्स्ट मैं बात करूँ एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग, ठीक। तो ये भी एक काफ़ी अच्छी ब्रांच है बट थोड़ा सा सैचुरेटेड है ऐसा बोल सकते हैं। तो इसके रिगार्डिंग जो जो एक करियर अपॉर्चुनिटी बनती है। आप इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग करके इंडिया में असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हैं, अब्रॉड जा सकते हैं। अभी अब्रॉड में काफ़ी अच्छी फैसिलिटी है इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग के रिलेटेड, जो जितना भी हमारा रिसर्च वर्क चल रहा है उससे रिलेटेड, ठीक। जियो टेक्निकल इंजीनियरिंग, ठीक, जियो टेक्निकल इंजीनियरिंग के बारे में बात करूं तो इसके रिगार्डिंग आपको एक तो इंडिया में ही एक बहुत अच्छी कंडीशन ये बन रही है कि आप इंडिया की यूनिवर्सिटीज़ में असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हैं। क्यों? क्योंकि जो जियो टेक्निकल इंजीनियरिंग है उससे रिलेटेड जो स्पेशलाइज स्पेशलाइज्ड लोग हैं अभी कम हैं और किसी पर्टिकुलर कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में इससे रिलेटेड जो है पर्टिकुलरली जो जॉब्स ऑफर होते हैं वहाँ पे अभी कम लोग हैं, तो आपके लिए अपॉर्चुनिटी बन सकती है यदि आप जियोटेक्निकल इंजीनियरिंग से एमटेक कर लेते हैं तो असिस्टेंट प्रोफेसर भी आप जो है कम एफर्ट्स में बन सकते हैं, क्योंकि जो जियोटेक्निकल इंजीनियरिंग है अभी सभी कॉलेजेस में अवेलेबल नहीं है और फ्यूचर में इसका रिक्रूटमेंट एक ह्यूज लेवल पे हो सकता है, ठीक है। तो ये एक अपॉर्चुनिटी बनती है इस ब्रांच के साथ। नेक्स्ट मैं बात करूं hydraulic and water resources engineering, तो ये काफ़ी एक सैचुरेटेड ब्रांच है और इसमें पहले से ही बहुत सारे लोग अवेलेबल हैं, बहुत सारे लोग जो है हाइड्रोलिक्स और वाटर रिसोर्सेज इंजीनियरिंग में एमटेक कर चुके हैं पहले से, तो ये अपने आप में एक सैचुरेटेड ब्रांच, सैचुरेटेड फील्ड है। बट यदि मैं इसके पर्टिकुलरली बात करूं कि अब्रॉड अब्रॉड में इससे रिलेटेड बहुत ही अच्छा रिसर्च वर्क हो रहा है, वहां पर जाके आप एक बहुत अच्छे साइंटिस्ट की तरह आपको एक अपॉर्चुनिटी मिल जाने वाली है यदि आप यहाँ से ये इस फील्ड में आप एमटेक करते हैं तो, ठीक। नेक्स्ट मैं बात करूं structural engineering. Structural engineering India की एक टॉप मोस्ट Civil Engineering की स्पेशलाइजेशन है जिसमें करियर अपॉर्चुनिटीज बहुत सारी है, ठीक। यदि इससे चाहें तो आप, हालांकि ये सैचुरेटेड है तो इंडिया से रिगार्डिंग यदि मैं असिस्टेंट प्रोफेसरशिप में बात करूं तो थोड़ा डिफिकल्ट पड़ेगा, क्योंकि जितने भी इंस्टीट्यूट हैं जहां जहां भी स्ट्रक्चरल इंजीनियर्स की रिक्वायरमेंट है एज अ प्रोफेसर वो ऑलरेडी फुलफिल है, तो ये थोड़ा डिफिकल्ट होने वाला है। यदि नेक्स्ट में बात करूं कि इसमें जो प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो अच्छी हैं, इससे रिलेटेड इंडिया में जो कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहे हैं वो काफ़ी एसोसिएटेड हैं इससे, तो यहाँ पे आपको प्लेसमेंट की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। साथ ही साथ यदि अब्रॉड जाके आप यहाँ पे रिसर्च वर्क करना चाहते हैं तो उसमें भी काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी इससे यहाँ पे एसोसिएटेड है, ठीक। नेक्स्ट मैं बात करूँ ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग, ठीक। तो ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग में अगेन आपको जो असिस्टेंट प्रोफेसरशिप वाली जो अपॉर्चुनिटी है वो इंडिया में यहाँ पे ओपन रहती है आपके साथ, ठीक। और साथ ही यहाँ पे आप अब्रॉड जाके भी अच्छा रिसर्च वर्क कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एक जो बेसिक ब्रांचेज यहाँ पर अवेलेबल थी IIT Madras में वो मैंने आपको डिस्कस कर दी, और उससे रिलेटेड जो भी करियर अपॉर्चुनिटी थी, जो भी यहाँ पे इससे रिलेटेड प्रोज एंड कॉन्स थे वो मैंने आपको बताया, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं नेक्स्ट हम बात करते हैं कि यदि गेट स्कोर कार्ड है हमारे पास, क्या इसके अलावा भी इन ब्रांचेस से एमटेक करने के लिए हमें कुछ और रिक्वायरमेंट चाहिए? तो बिल्कुल, यदि आप बीटेक लेवल पे एक एक सर्टेन परसेंटेज या सीपीआई नहीं लेके आए तब भी आप यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते। जैसे कि मैं बात करूँ कि मिनिमम आपको 60% मार्क्स तो चाहिए ही अपने बीटेक या बी लेवल पे, और साथ ही साथ आपको जो सीपीआई है कम से कम 6 होना चाहिए आउट ऑफ 10 इन बीई और बीटेक। तो यदि आप एक सिग्निफिकेंट गेट स्कोर ला रहे हैं तो इतना तो एक्सपेक्टेड है ही कि आप इतना बहुत ही इजीली अचीव कर लेंगे, ठीक है। तो ये सभी ब्रांचेज में सेम तरीके से एप्लीकेबल है, तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। और इतना तो हालाँकि सभी का होगा ही, इतना मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं, इसके बाद बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट बात जो कि नियर फ्यूचर ट्रेंड है, किस तरीके का ट्रेंड है, किस तरीके के यहाँ पर जो गेट स्कोर कार्ड की कट ऑफ जा रहे हैं, गेट स्कोर का कट ऑफ जा रहा है पर्टिकुलर ब्रांच का, तो इसको हम डिस्कशन करने वाले हैं। इससे हमें एक आइडिया लग जाएगा कि जो पर्टिकुलर हमारा गेट स्कोर है उसका, उसका कितना हमारे लिए यहाँ पे हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। हालाँकि यहाँ पर जो ट्रेंड आपको देखने को मिलेगा वो थोड़ा बहुत फ्लक्चुएट होता रहता है। यहाँ पे जो वैल्यूज दिख रही हैं वो साल दर साल बदलते रहती हैं, हार्ड एंड फास्ट नहीं है, बट हाँ इसी के नियर, नियर अबाउट सारी चीज़ें रहने वाली हैं, इतना भी हम मान सकते हैं, एक अंदाज़ा यहाँ से हम एक्वायर कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसा मैंने आपको बताया कुछ कुछ ब्रांचेस जो कि बहुत ही ज़्यादा हाई स्कोर, अ, डिमांड करती हैं, तो आप बोल सकते हैं जैसा मैंने कहा था, अ, जो स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग है वो, और यहाँ पे building technology and construction management, तो यहाँ पे ये दोनों जो, अ, आपको स्पेशलाइजेशन दिख रही हैं इसके लिए एक हाई गेट स्कोर का रिक्वायरमेंट आपको दिखता है। बाकी ब्रांचेज में यदि मैं बात करूँ, बाकी स्पेशलाइजेशन में बात करूँ तो ये थोड़ा सा उससे कम है, ठीक है। ऐसे ही, ऐसे ही यदि मैं, अ, दूसरे कैटेगरी वाइज भी बात करूँ तो लगभग सेम ट्रेंड ही फॉलो हो रहा है, बट थोड़ा-थोड़ा यहाँ से गेट स्कोर कार्ड, गेट स्कोर थोड़ा कम होता जा रहा है, ठीक है। तो ये ट्रेंड ये, अ, 2021 का है। यदि मैं नेक्स्ट, अ, इसके, अ, प्रीवियस ईयर की बात करूँ तो वहाँ पर भी लगभग सेम ट्रेंड ही फॉलो होता हमको दिख रहा है, जिसमें, जिसमें स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग और, Building technology and construction management की जो ब्रांचेज हैं, स्पेशलाइजेशन है, वहाँ पर ही एक हाई गेट स्कोर रिक्वायरमेंट हमको देखने को मिल रहा है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा मैं एक और ईयर का आपके लिए डाटा लेके आया हूँ 2019 का। तो यहाँ पर भी जो रिक्वायरमेंट आपको देखने को मिल रही है तो वो भी इन दोनों ब्रांचेज में हायर है। ठीक, और जो दूसरी ब्रांचेज है वहाँ पर जो है ग्रेजुअली कम होते जा रहे हैं, और जैसे ही हम जो, जो रिजर्व्ड कैटेगरी में जाते जाते हैं तो अगेन यहाँ पे थोड़ा सा हमारे लिए गेट स्कोर कार्ड में जो स्कोर वैल्यू है उसमें थोड़ा सा रिलैक्सेशन हमको देखने को मिलता जा रहा है। ठीक है, तो ये तो एक बेसिक हमारे पास ट्रेंड रहा कि कौन-कौन सी ब्रांचेस जो हैं यहाँ पे हमारे लिए अ, अ, एक हेल्पफुल होने वाली है, क्या ट्रेंड है। मैंने प्लेसमेंट का भी बताया आपको। नेक्स्ट मैंने आपको बताया कि यहाँ पे अब्रॉड में और इंडिया में किस तरीके की अपॉर्चुनिटी है। नेक्स्ट हम यहाँ पर देखने वाले हैं कि जो हमारी रैंक है और जो मार्क्स आए हैं हमारे वो किस तरीके से कोरिलेटेड है। हालांकि ये एक प्रीवियस ईयर वैल्यूज़ है, 2021 की वैल्यूज़ है। अब हमारे पास एक रिजल्ट है गेट का, तो हमें इसको अलग से डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हमारे पास अब रैंक है हमारे पास और हम, हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं है खास। पर फिर भी यदि हम इसको देखें तो लगभग सेम ट्रेंड ही है, जैसे इस बार भी 90 प्लस पे ही रैंक वन गई है। ठीक है, और लगभग सेम ट्रेंड ही फॉलो हुआ है जो लास्ट ईयर हुआ था। तो ये एक इंफॉर्मेशन के तौर पे हम रख सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करें, नेक्स्ट हम बात करें तो कुछ लोगों को, अ, ये एक, अ, इश्यू रहता है कि सर वहाँ पे फीस कितनी पेवेल, पेबल है। तो जैसे हम एमटेक करेंगे तो हम चार, अ, चार सेमेस्टर में वहाँ पे रहेंगे, और यदि अभी इस सेशन में मैं वहाँ पे एडमिशन लेता हूँ तो 2022 से स्टार्ट करूँगा और जब मैं एंड करूँगा तब 24 हो चुका होगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो एट लास्ट हमें पर सेमेस्टर फीस लगने वाली है 13,300 होगी। ठीक है, हर एक सेमेस्टर में। तो ये आप देख सकते हैं कि एक, अ, बहुत ज़्यादा कुछ फीस नहीं है। यदि मैं IT से एमटेक की बात करूं तो एक बहुत ही नॉमिनल फीस है, बट इसमें हॉस्टल फी इंक्लूड नहीं है। ठीक है, हॉस्टल फी एक्सक्लूडेड है यहाँ पे, इतना मान के चल सकते हैं। वो भी कुछ बहुत ज़्यादा नहीं होगी, बहुत ही कम होगी, नॉमिनल होगी। ठीक, नेक्स्ट मैं बात करूं यदि हमारा एडमिशन वहां पर हो जाता है और किस तरीके के एनवायरनमेंट में हमें वहां पर रहना पड़ेगा, क्या-क्या चीज़ें हमें वहां पर करनी पड़ेंगी, तो उसके बारे में भी थोड़ा बहुत डिस्कस कर सकते हैं हम। अब वहाँ पे 2 ईयर ड्यूरेशन का होगा हमारा एमटेक प्रोग्राम और हर मंथ हमको बारह हज़ार चार सौ रुपये मिलने वाले हैं एज अ स्कॉलरशिप, और ये मैक्सिमम, अ, जो 24 मंथ है तभी तक मिलेंगे। यदि आपका जो एमटेक है इससे ज़्यादा एक्सटेंड होता है, तो उसके बाद आपको किसी भी तरीके का कोई स्कॉलरशिप नहीं मिलने वाला, ये चीज़ ध्यान में रखेंगे। तो यदि आप वहाँ पे जाके स्टडी करते हैं तो काफ़ी सीरियस होकर स्टडी कीजिएगा, ठीक। दो जो शुरुआती पहला साल रहेगा वहाँ पे आपको कोर्स वर्क रहेगा, जैसा कि आपको सब्जेक्ट रहते हैं, सब्जेक्ट का एग्जाम देना रहता है, कुछ इस तरीके का चीज़। और उसके बाद जो नेक्स्ट ईयर रहेगा उसमें थीसिस वर्क रहेगा, कुछ एक, एक इंडिपेंडेंट रिसर्च वर्क आपको वहाँ पे करके दिखाना होगा, ठीक। उसके लिए आपको पर्टिकुलरली जो एक गाइड सिलेक्शन होगा वो करना होगा, ठीक। वैसे तो ये सारी चीज़ें सीक्वेंस के साथ चलती जाती हैं, जैसे ही आप सिस्टम में जाते हैं तो आप उस चीज़ के एक्विटेंट होने लगते हैं और आपके लिए ज़्यादा टफ नहीं रहने वाला ये सब। तो एक बार एडमिशन के बाद उतना ज़्यादा टफ नहीं है, ठीक। यदि यहाँ पे जो requirement of GATE score card, score card बोलूँ एमटेक के लिए तो काफ़ी हाई है, तो ऑब्वियसली एक टॉप का प्रीमियर इंस्टीट्यूट है, तो ये तो ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर मैं एक चीज़ आपको और बताने वाला हूँ कि एक बार गेट स्कोर कार्ड के बेसिस पे हो सकता आपको इंटरव्यू कॉल आ जाए, पर ऐसा भी हो सकता है कि वहाँ पर स्कोर कार्ड के इनविटेशन के अलावा आपको एक एडिशनल रिटन टेस्ट देना पड़े और इंटरव्यू भी कंडक्ट किया जा सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ भी हो सकती है आपके लिए, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब इसके अलावा भी हम यदि देखें आपको और भी कुछ इंफॉर्मेशन चाहिए है तो आप डायरेक्टली जाके IIT Madras की वेबसाइट से उस चीज़ को देख सकते हैं। यदि आपको इसके रिगार्डिंग और भी कोई प्रॉब्लम है तो आप डायरेक्टली मुझसे बात कर सकते हैं, मुझसे गाइडेंस ले सकते हैं। और मैं अपने बारे में बताऊं तो मैंने भी आईआईटी दिल्ली से एमटेक किया हुआ है वाटर रिसोर्स इंजीनियरिंग में। इसके अलावा एक और यहाँ पे नोट है आपके लिए कि जो ऑनलाइन पोर्टल है वो ओपन हो गया IIT Madras का, ठीक है। तो IIT Madras का ऑनलाइन पोर्टल जो है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च से ओपन हो चुका है और ये ट्वेंटी टू सेकेंड ऑफ अप्रैल तक यहाँ पर रहेगा, ठीक। और इसी बीच आपको यहाँ पे जाके अपने को रजिस्टर करके अप्लाई करना होगा, ठीक है, सी ओ ए पी के थ्रू, ठीक है। तो आ, मैं सोचता हूँ कि इतना इन्फॉर्मेशन आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगा और आप आगे चल के इस इंफॉर्मेशन के थ्रू एक, एक, एक बेसिक इंफॉर्मेशन के थ्रू आप चाहें तो यहाँ पे आपके लिए ये इंफॉर्मेशन बहुत ही हेल्पफुल होगा और आप यहाँ से काफ़ी अच्छा एक, एक ब्रांच और कॉलेज यहाँ से ले सकते हैं इस इंफॉर्मेशन के बेसिस पे। तो इन्हीं शब्दों के साथ मैं आपके साथ विदा लेता हूं और अगले बार नेक्स्ट वीडियो में मैं नया कॉलेज लेके आऊँगा, नए आईआईटी के साथ काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन होंगी और फिर हम फिर से एक नए कॉलेज को डिस्कशन करेंगे।